नमस्कार मैं प्रियंगा स्थाना आप देख रहे हैं वीके लियोस जामिया के गोली कांड के बारे में तो आपने सुना ही होगा कि किस तरह एक यूवक खुले आम तमंचा लहराते हुए आता है और फाइरिंग कर देता है बताते कि इस गोली कांड में जामिया का एक स्टूडेंट घायल भी हो जाता है इस गोली कांड के बाद आपने खबरों में गोली कांड करने वाले लड़के के फेस्बुक एकाउंट के पोस्ट देखे होंगे कि किस तरह वो लड़का कटर हिंदुत्व की विचारधारा से प्रभावित है और उसके मन में शाहीन बाग के प्रदर्शन को लेकर गुसा काफी समय से पल रहा है जसके चलते हैं उसने इस गोली कांड को अंजाम दिया इसके बाद गोली कांड करने वाले के आधार और मार्क शीट से ये पता चलता है कि वो नावालिक है और उसकी उम्र 18 साल से कम है हाला कि पोलिस इसकी जाज कर रही है खैर आपने गोली कांड को अंजाम देने वाले का फेस्बुक एकाउंट तो देख लिया अब आपको उस शक्स का फेस्बुक अकाउंट दिखाते हैं जिसको गोली लगी थी बता दे कि गोली लगने वाले युबक का नाम शादाब नजार है जहां गोली कांड करने वाले लड़के को हिंदू आतंक वास से जोड़ कर पेश किया जा रहा है तो वहीं दूसरी तरफ लिब्रल मीडिया ने घायल होने वाले शादाब को काफी सीधा और शर्मीला पेश किया और बताया कि वो पढ़ने लिखने वाला शात्र है जब हमने इस बात की तफ्तीश की तो हमें पता चला कि ये शक्स कितना शर्मीला और सीधा है जो कि फेस्बुक पोस्ट से जहर घोलने का काम करता है आईए आपको भी दिखाते हैं शादाब के पोस्ट सबसे बहले बात करते हैं 14 फरवरी 2019 की पुलवामा आतंकी हमले के बाद 16 फरवरी को किये गए उसके पोस्ट की जिसमें वो पुलवामा अटाक को चुनावी जुमला बताकर शहीदों की शहादत का मज़ाग बनाता है उसने अपने पोस्ट में लिखा कि कोई इस बात से कैसे 100% सहमत हो सकता है कि ये आतंकी हमला था ये जरूरी ही नहीं है उसने लिखा कि वोट पाने के लिए राष्ट भक्ती का ये पैंतरा आजमाया जा रहा है और तो और शादाब ने कुईन की एक खबर शेयर करते हुए ऐसा जहर उगला जिसकी उमीद आप नहीं कर सकते उसने अपने पोस्ट में लिखा कि मणीपूर की महिलाएं चिला कर कह रही है कि इंडियन आर्मी ने उनका रेप किया है जबकि इस खबर की कोई पुष्टी नहीं हुई है तो वहीं शादाब ने 18 जून 2018 को एक लिंक को शेयर करते हुए पोस्ट में लिखा कि गौ मूत्र धूम मचाय सामने कोई टिक ना पाए गौ मा गौ मा लिंचिंग वाली गौ मा इस राइमिंग से जनाब थीम सॉंग सजेस्ट करने की कोशिश कर रहे थे इसी कड़ी में शादाब के जहरीले ट्वीट्स का सिलसिला लगातार जारी है बता दे कि उसने 9 जुलाई 2017 को एक पोस्ट करते हुए आतंगवादी बुरहान वानी का बचाव भी किया है उसने अपने पोस्ट में लिखा कि अगर सिर्फ बंदूक उठा कर निर्दोश लोगों को मार देना हिंसा है तो फिर पुलिस और भारतिय सेना बुरहान वानी से कैसे अलग है इस पोस्ट के जरीए शादाब ने पुलिस और भारतिय सेना पर निर्दोशों को मारने का आरोप लगाया है और उनकी तुलना आतंक बादी से की है इसी तरह से उसके ऐसे कई पोस्ट हैं जिससे उसकी मानसिक्ता का पता चलता है लेकिन हम ये साफ कर देना चाते हैं कि इस खबर के जरीए हम ये बिलकुल साबित नहीं करने की कोशिश कर रहे हैं कि शादाब को समाज में जहर घोलने के चलते गोली मारना सही है लेकिन इस खबर से हम आपको ये बताने की कोशिश जरूर कर रहे हैं कि भारत में ऐसे जहरीले लोगों की कमी नहीं है जो आगे चल कर शर्जिल की शकल ले सकते हैं इन्हें भारत की किसी कानून और भारत की सम्विधान से कुछ लेना देना नहीं है इन्हें उन्हें तो बस भारत को पाकिस्तान बनाने की कस्म खा रखी है और इस मकसद में काम्याम होने के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में बताईए वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें साथ ही हमारे चानल को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें